बोलो दूबे जी वो जीके के गुंडों को छुडाने के लिए बेल ओडर लाए हैं से कितना इंतिजार करवाएगा अब सर बेल पेपर्स बेल तरीके से मांगनी चाहिए दूबे जी सर रिया कीजे उन्हें आजाओ आजाओ यह क्या हो रहा है सर बेल मिलते ही तुम्हारे आदमियों ने हमारी लेडी कॉंस्टिबल से बत तमीजी तुम्हामें फसा रहा है यह क्या है सर बेल ओडर मिलने के बाद भी उन्हें नहीं छोड़ा आपने यह लेजे पेपर और उन्हें छोड़ दीजिए ओके दूबे जी यह सर अरे सर यह सब क्या हो रहा है बेल मिलने के बाद तुम्हें ऐसा है और हवालदारों पर जान लेवा हमला तुम्हमें फसा रहे हो ऐसीपी तु अंधर सबको भुला के फ़ण रहा इसलिए यहरहार सवाल का चवाँ हम बार से देंगे ऐससन ह। अरे ये बॉम है रहे मालूम है रहे पागल हो गया के तू रहे पागल नहीं रहे ये पिन मैं रखता हूं ये बॉम तू ये एसीप ये क्या कर रहा है बेल मिलने के बाद हमारे पुलीस टेशन पर हमला कर रहे हो तूम हमें बासाचा है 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 अधार काड लेकर पंध्रा मिनिट में यहां हाजिर हो जाए तभी रिहाए ये जो अपने चेले चपाटे चम्चो को बचाना चाहता है वो अपना पैन कार काड राशनकाड आधार काड लेकर पंध्रा मिनिट में यहां हाजिर हो जाए तभी रिहा करूंगा इनको उससे एक भी मिनिट्स ज्यादा लिया तो इनकी मैयत पे आ जाना ये तो ऐसे बात कर रहा है जैसे मैं होम मिनिस्टर नहीं कहीं का वॉच्मैन हूँ जीके दूबे जी जीके ने आज तक पुली स्टेशन में कदम नहीं रखा देखो कैसे अगले पंधरा मिनिट में यहां भागते हुए आता है जीके पुली स्टेशन में कदम रख लो राजा नहीं तो फंस जाएंगे नमस्ते हो मिनिस्टर साहब नमस्ते प्यारे राशन काड़ आधार काड़ पैन काड़ और सारे सबूत लाया हो मेरे बंदों को छोड़ जल्दिकर फर्स टाइम पुली स्टेशन आये हो खातरदार ही होनी चाहिए कौफी टी कौफी टी कौन पीता है हम तो यहां आगे यही कौटर बाद में दिखेंगे है ना जी कि इजट अफजाई बहुत हो गई है अब जरा उनको छोड़ भी दो उन सब को छोड़ दो ठीक है सर हम बाहर ने आएंगे सर साब साइन करेंगे उसके बाद यह सेलिट बानेंगे फिर डंडे जुत शुरू हो जाएंगे हमें बाहर जिरोने कभी थाने का मूँ नहीं देखा वो खुद तुम्हें चोड़ाने आएंगे यहां से चलो जी के मैं आदा खंटे में इसके ट्रांसवर करवा जिता हूं यह तिरे बाप के जीन्स की प्राब्लम है मेरे छोटे भाए और उसके फ्रेंड्स ने गुंगी लड़की को मार डाला उसे कोर्ट में प्रूफ करने के लिए तुम्हें सबूत पेश करने होगे गवाह पेश करने होगे लंबा चोड़ा प्रॉसेस इसी बीच में अपने छोटे को पार्लियमेंट की कुरसी पर बिठागे पॉलिटिशन क्या बला है तुझ जानता नहीं पॉलिटिशन क्या बला है तुझे अभी पता नहीं पॉलिटिशन याने गेंग हर रोज तुम जैसे सैक्ड़ों पुलिस वाले हमें सलूट मार कर सलामी देते हैं पॉलिटिशन यानि लीटर उनका हर अलफास तुम्हारे लिए एक हुक्म है पॉलिटिशन यानि मजिशिन माया माया रच्टे हम और सुनो इसे यहां से कहीं मत भेजो इसे यहीं रहने तो हम खेल खेलेंगे इसके साथ ए सिपी तुझे एक हफ्ते की महलत देता हूँ अगर दम है तो मेरे छोटे को अंदर करके दिखा वान वीक ट्राइ करके दे वान वीक थोड़ा ज्यादा हो जाएगा तीन दिन ही काफी जीके आज तक तुने मुझ जैसे बरदाश्ट करने वाले ओफिसर का सामना किया होगा अब सामना कर मेरे बेटे का मैं कमिन सर कमिन रमेश जीके के एलेगल कंस्ट्रक्शन को रोकने वाले कॉर्परेशन के इंजीनियर को मारने के धंकी दी गई है सर उन्होंने जीके के खिलाफ कंप्लेंट लिखवाई है हमारे डिपार्टमेंट को हमेशा उठा दिखाने वाला जीके अब हमारे जाल में फस गया है रमिश, और गरेो हो पकोैंजु Cक भिंदाबबब Cक भिंदाब YOUR जीके, गानून की नजर में बहुत कूल तरीके से, सिग्रेट की तरहे आराम से राजी को खोखला कर रहा है, ये एक ऐसा MP है, जो स्टेट से लिकर सेंट्रल तक के सभी पॉलिटीशन्स को अपनी जेब में रखता है, और ये हैं इसके दोनों साथी, इसके हर इलिगल बिजनस के एक्टिव पार्टना है, यह हैं जीके का छोटा भाई नानू, ये तीनों जीके की जान है, पता है इस जनम दिन में आपको जो खुश्खबरी देने वाला हूं वो क्या है, मेरा भाई नानू, बहुत जल्द राजनीती की दुनिया में कदम रखने वाला है, ये तरह मु लेकिन पुलिस वाला मेरा रास्ता काटे, गौवर्मेंट की जमीन को कबजा करके आप शॉपिंग कॉपलेक्स बना रहे है, उसे रोकने के लिए सरकारी ओडर है, जिस एंजिनियर ने आपके इलेगल काम को रोकने की कोशिश की, उसे आपने मारने के धम की दि, इसलिए आ नाम क्या है, एंजिनिर स्वाश कमार, तेरा नाम, रमेश, तुम मेरी गाड़ी में आएगा, या मेरी गाड़ी को फॉलो करेगा, आपके गाड़ी में चलो, कम्प्लेंट देने वाला इंजिनियर, यह कैसे हो गया मेरे भाई, एक्सिडेंट हो गया, एक्सिडेंट, नाम क्या है, रमेश, स्टेल लगवाने वाले मंत्री का ना, श्यामला, ओ, मेरे साथ चलेगा या फॉलो करेगा, मैं एक जगे कॉंप्लेक्स बना रहा था, आप उसे इलीगल बता रही है, आप लीगल का नोटिस दे देंगी तो मेरे आदमी काम शुरू कर देंगे, वो लैंड सोशल वर्क फार्मडेशन के लिए गवर्बेंट ने रिजर्व किया है, वहाँ कोई कुछ नहीं बना सकता, सोशल सर्वेस, तुम औरतों को 33 प्रतिशत आरक्षन देकर अपने ही पैरों पर कुलहरी मार ली, औरतें केवल चूलहा फूखने और बच्चों को पैदा करने के लिए होती है, मैं नहीं जूँगी, हो नहीं सकता, फ्रामला मैं पांच मिनिट का वक्त देता हूँ, मुझे मैं तो अपना आरेनवी मिनिस्टर में शामला को पत से हटा दिया गया है, अब वो पदवी मुख्यमंत्री सोयम अपने हाथों में रखेंगे, ये सूचना हमें मुख्यमंत्री कारियाल ऐसे मिली है, आगे के समाचारों के लिए हमारे साथ बने रहिए कम्प्लेंट देने वाला एंजीनियर नहीं रहा, पर्मिशन रोकने वाली मिनिस्टर भी गई, तेरा सस्पेंशन ओडर आ, इतने सानों के पॉलिटिकल करियर में, किसी ने मुझे पुलिस टेशन बुलाने की हिम्मत नहीं की, और ना ही किसी पुलिस वाले की मेरी चौखट तकानी की जुर्रत थी, और तू मुझे पुलिस स्टेशन बुला रहा था, आई हेट पुलिस, ए डिजी पी, जी के, हैधराबाद का बादशा, यहां मेरी हुकुमत को रोकने की, इम्मत किसी में नहीं, तुम्हारी ये जीत पॉमनिट नहीं है, आज तुम्हारा दिन है, क कितनी मरतानगी है, यह मैं भी देखना चाहता हूँ, तुम्हें से एक तो होगा, जो मेरी बराबरी का हो, ओ मिनिस्टर लाइप है, बात करो, करता हो ना भाई, मिनिस्टर जी, बोलिया मंत्री जी, अरे आप बोलने के लिए बचा क्या है, तुम तो वहां आराम से एसी में बैठे हो, और मैं यहां जंगल में पहसा हूँ, इनकी मांग जल्दी से पूरी करो, और मुझे यहां से नहीं जाओ, KCB Kalyyanan and team have entered the forest. Information मिलिये, पुलिस वोले आगे, तुमीने पुलिस को बुलाता है तुम्हें पोजिशन ले लो, उस्तरब जाओ, सर, अंदर कोई भी नहीं है, ए पुलिस, बाहर आजो, बटना इसे खतम कर देंगे, अपे, तुम लोग यहां मुझे बचाने आया हो, क्या बच्चों कि तरह आज पे जोली खेलने आया हो? हाई, माइडियर किड्नापर्स, क्याज है आप लोग, जनाब जेपी साहब, एसीपी कल्यान से ना, जेपी जी, आप घबरा क्यों रहें? घबराओं नहीं तो क्या करूँ, भागलों के तरह अकेले आयो, ताकि मेरा यहां तिम सथकार देख सको, गन कहा है, गचिए! अब यहीं खने रहें, वाटना गोल ही मुझे लग जाएगे, आये जेपी ची, मिशन कंपलीट हो गया है, अब आप आराम से यहां बैठ जाएए, अरे बापने, तुम्हें अकेला देखकर दर गया था, लेकिन तुम्हें सबकी बहेंड बजा थी, यही जान बचाकर तुम्हें कवाल कर दिया, मैंने आपकी उमीद से अच्छा काम किया है, अब मेरा भी एक काम करना होगा, जैसा काम? IPS पास करने के लिए बहुत तिकडम चलाईये मैं, मेरा एक अजिन प्रमोशन करवाकर, हाइदरबाद पोस्टिंग करवाई ना? यहां पर फोलिया चल रही है और तुम्हें अपने प्रमोशन की पढ़िये, वो सब नहीं होगा, तुम मुझे यहां से बाहर निकालो, नहीं होगा, नहीं होगा, अरे, क्या कर रहे हो, तुम मुझे यहां से जिन्दा ले जाने आयो, या मेरी डेड बोडी को कंदा देने सौरी सर, आपको जान चाहिए और मुझे मेरा प्रमोशन चाहिए, चलिए पहले फोन लगाए, तुम पुलिस वाले हो या आपोजिशन वाले हो, नायक साब, मैं जेपी बोल रहा हूं, आपने जिस पुलिस वाले को भेजा है, वो मुझे बचाने की बजाए ले टूपेग उसे तुरन प्रमोशन दे कर है, हैधराबाद पे पोस्टिंग करवा दो, हाँ, हाँ, बेटा, मैंने बोल दिया है, अब चलें, वो क्या है, फोन की बात तो पे मुझे बरोसा नहीं है, ट्रांसफर की फाक्स कॉपी MMS से इस पोन पे भेजने के लिए कहिए, फिर आपको ब प्रमोशन लिटर का MMS जल्दी भीजो, सर, MMS आगे, अब तुम तुम तुरन्त हैधराबाद जाकर अपना फर्ज नहीं भाव बेटा, इसलिए तो ट्रांसफर लिया है, सर, किसी की लाइफ से खिलवाट करना है, सुनो अंकल, आपका डी जी भी कहा है, वो देखे आ रहे है, यह महाशा कौन है, यहाँ ड्यूटी जोइन करने आए है, सर, सीनियर ओफिसर को देखते, तुम्हें सेलूट करना चाहिए, क्या तुम्हें यह भी नहीं बता, उससा मत हो यह अंकल, वो फॉर्मालिटी भी पूरी कर दूंगा, पहले ड्यूटी तो जोइन कर लूँ, कौन सा जोन मिला है, अरे, वेस्स जोन है, जुबली एस्टेट, बंजारा हिल्स, मादवपूर, बहुत पॉश एरिया है, मेरी कमाई अच्छी होगी, किस कमाई की बात कर रहे हो, मेरा नाम, इमानदारी से नाम कमाया जाता है, सर, सिंसेरिटी से काम करना, करूंगा, सर, ऐ और भगवान भी खुश होंगे, वम्हा, गुद्बाइ सर, वो डून सार, व्हार भेश पर करना, किस काम जो उनान अच्छी होगे, सर, वो डून सार, मेरा सै अभूर, बात है, सर, वो यहीं जो कॉलिटिशन और पॉलीस, पॉलीस, औरू फॉमर लान, मुझ से पहले जो ए वो कैसे थे मैं नहीं जान था लेकिन मेरे साथ कैसे पेश आना है ड्यूटी कैसे करनी है और पुलीस वाले कैसे होते हैं ये मैं तुम्हें बताऊंगा Am I clear? Yes, Sir Say it loud Let's take the pledge Sir, Sir Aishwal Aishwal आज के दिन से हम अपनी सोच और फर्स को जनता और अपनी भलाय पर नियोच्शावर करेंगे और जनता की जेबे खाली करेंगे Come on! जनता की जेबे खाली करेंगे अपने लिए अपने बच्चों के लिए आने वाली पीड़ abol जाये इलाके के हर धंदे वाले को अपनी मुट्टी में रख कर उससे हक से अपना हिस्सा मांगेंगे गिए सब रिस्क टॉटाए बिना फैंना प्यानिशलीृ सेट हो जाएंगे हम अपना धर्म और कर्म निभाने के लिए ज्यादा नहीं उचलेंगे अरे इतने एमोचनल क्यों होगे? तुम सिंसियर रहना चाहते हो क्या? यहां पर जितने भी S.E.P.D.C.P. आते हैं सब अपनी अपनी चे में भरते हैं अमारे राच्चे में हम जैसे C.I.S.I. हो मुच्छ था कौन है सर्व आप देमे जिनेक का एक रास्ता दिखा दिया सर्व आप इस कलियुक के मसीह हैं यहां फरिष्टा बनकर आस्मा से जमी पर प्रकट हुए देउता है सर्व नसीह हैं आपके लिए खुल भादेंगे श्री सूर यह कल्या अब मसकर हम कैसे जिएंगे यहां मुठी भर तो सालरी मिलती है जेब भरने के लिए हमें मेहनत करनी पड़ेगी तो सुनो मेरे प्यारे गुंडो इस शहर के हर पॉष एरिया में आज से मैं तुम्हें प्रोटेक्शन दूँगा कमफर्टिबली क्राइम करना लेकिन उसमें से 20% मेरे पुलीस भाईयों को देना और इसके अलावा टेक्नोलोजी इस्तमाल करो फेस्बुक ट्विटर एकसेटर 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 टेक्नोलोजी से हमें क्या फैदा होगा कितने भोले हो तुम कोई फेस्बुक पर बताता है कि मैं चन्ने जा रहा और वो चन्ना के लिए उड़ जाएगा उसके जाते ही घर साफ कर दो कोई अपने मोबाइल से ज्वेलर्स को ट्वीट उससे पुछो कि उसका शोरूं कम बंद होता है फिर वहां हात मारो तरक्य के रास्ते पे निकल पड़ो गॉड ब्लेस्यू माइचिल्रिन वारे वारे ड्राइवर का है दिखाए नहीं दे रहा है पांडी जी ओटो वालों से मांगोगे तो क्या मिलेगा कार वालों से मांगो जल्दी रही सोजाओगे जाने दो उसे क्रीशूरिय कल्या कामा बंकर यार वालों वो मैडम अरप सुनो मैडम होई पहरी हो क्या कबसे आवास जैना हो सुनाए नहीं दिया सॉरी आपका नाम श्रीवणी नाइस नेंप भोलू क्या कल्यान बाइब पांडे जी कुछ सोशल वर्कस हमारे रेवल्यूशन को जटका देने की कोशिश कर रहे हैं कहां है वो हेलो हम सच्छा स्वराज लाना चाहते हैं इसके बावजूद आप लोग खामोश क्यों बैठे हैं यह जो अन्याय हो रहा है उसके खिलाफ यह पूस्दारी जंगू नमूस्दारी मंगू हर हाल में व्लोग करेंगे आप इसी तरह से सटल्मेंट करते जाओगे तो हमें जड़क पे आके भीख मांगनी पड़ेगी एसीप को हटाओ रियल स्टेट को बचाओ एसीप को हटाओ आपको किसी से भी डरने की ज़रूरत नहीं है उस एसीप को हम हर हाल में हटाके रहेंगे प्रधाय प्रतिबोधितां भगावता ना रखनीग निस्वयमढ करते होगे टिवस्टश का रहा हुझे ज़रा अपनी प्यारी वैन को त्री सिक्स्टी डिग्री घूम कर तो देए यह क्या कॉंसेट्ट है सर वन नौट एट किसका नंबर है एमर्जनसी में एम्बुलन्स का नंबर है पेशन्ट को होस्पीटल ले जाता है किसी भी हालात में टाइम पर पहुंच के मरेजों की जान बचाता है और उसका बिलकुल पुलिस वाले हैं जो सिर्फ डेंडे से कमाल कर रहे हैं कुछ करने वाला मैं कौन होता हूं यह सब तो इश्वर के लिला काम जालिम का और नाम इश्वर का तुम्हारी हालत भी फटीचर जैसी हो गई उससे भी बुरी हमारे जैसे टुपीबाज इस शहर में और भी बहुत लोग है सर शेसी पिकाट कुछा और यार उसे तो हटा नाए होगा यह काट गए बेचारी अड़तों पर लड़कों का जुल्म छी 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 लड़कियों की मांग है कि शराप को जल से जल बंद कर दिया जाए एक क्वाटर ब्रांडी देना भाई या ब्रांडी और विस्की देना जिन बियर और वोटका यह लिए भाईया सोडा नहीं लोगी जरूरत नहीं यह यह पकड़ो और अब बोलो गन लेकर किसने किसको दोड़ाया था बोलो बताता हूं दीदी अचानक इसका एक्सप्रेशन ऐसा बदल क्यों गया है हम लोग न्यूस पर ध्यान देते हैं ना तुम बोलो बोलो इस गोरे चिट्टे चोकरे पर जान बूच कर अत्या जार कर रही है और जूटे इल्जाम में फसाने की कोशिश कर रही है एक लेडी टीवी 5 रिपोर्टर और उसका साथ दे रहा है एक कैमरामेन रगू तरीके से सवाल बुछती है इतरी इतनी हिम्मत मेरी पी के मुझ पर अटाक कर रहा है तूस दिन प्यार से बात कर रही थी और आज पिला कर भाव का रही है तू अब यह हमारे पीछे के लग गया है आएगा ही देसी पीने वा पांडी जी आप हमारे लिए भगवान है हमारे बच्चे मुनिसिपल स्कूल से कॉर्परेट स्कूल में शिफ्ट होगे बढ़ी आएरिया है एडवांस भी दे दिया है सर वेरी गुड मा बहुत खुश है पिता जी ठीक हो गए चोटा पढ़ाई कर रहा है बहन की मंगनी हो बहुत खुशी की बात तुम सब तो खुश हो ना तो मुझ क्यों रटका है आपने हमारी खुशी के बारे में सुचा लेकिन आपकी खुशी आप एक अच्छी लड़की से प्यार कर लो रहा है मेरे पास टाइम नहीं है और खूबसूरत लड़की स्लो मोशन में भागते व पांड़ी जी अरे सोरी सेर इनमसिकार सेर अबाला तुम तुझे नहीं छोड़ूगा यहां से भाग्चा क्या बात है सर बहुत पर यहां तुझे मुझे इस हूर और लंगूर का कॉंबिनेशन कुछ समझ में नहीं आया वह हूर कहीं आपको पसंद तो नहीं आ गई पाड़नी की अल्मोस्ट मेरे सपनों किरानी अरे तो फिर काम पढ़िया सर अच्छा मेरी हमसफर यही होनी चाहिए मुश्किले सर वह प्रेस वाली है आ एंड़नों टीवी मेरा चैनल का है यह वर अच्छानक बंद कैसे हो गया दूबेजी मेंबी आपका फैन इस है यह पता है यह यह प्रेस कॉंफरेंस क्यों बलाई गाई है उनके बारे में कहना है कि अवारागर्थी के बारे में रैकेट के बारे में नेताओं के बारे में नेक्स लाइटों के बारे में रेप के बारे में दूबे जी जो स्टॉल में बैठकर फर्स डे फर्स शो देख रहा है ना उन पीशेट में रहती हो या साड़ी भी पहनती हो यह सवाल आप इसमों क्यों पूछ रहे हो शादी होने के बाद शॉपिंग के लिए तो आप ही ले जाओगे ना प्रेस कॉंफरेंस क्यों बुलाया है शादी के बाद जॉप छोड़ दोगी क्या क्या सुदोते पांडी जी आपका हाथ बटाने के लिए यह बेचानी सर्विस करती रहेगी अच्छा सर परसनल मिटिंग नहीं प्रेस मिटिंग है हमारी इजद नहीं है हमारे माइक की इजद आपके लिए ताजा ख़बर कली 36 गड के हमारे पुलीस कॉंस्टिबल परवेश रिपोर्टर रीटा से लव मैरेज कर वैठने इसे न्यूस कहते हो लगता है टाइम पास कर रहे हो पांडी जी का उदेश है कि 36 गड की घटना से इंस्पायर होकर वो एक लेडी जर्नलिस से शादी करना चाहते हैं प्रेस और पुलिस कितना क्रेजी कॉंबिनीशन रहेगा आप मेंसे जो भी लटी इंट्रेस्टेड है वो सर की दर्वाजे पर दस्तक देद है वो सोचेंगे नॉट इंट्रेस्टेड जाकर 36 गड में ट्राय करो कितनी रूड है ये लड़की कैसी ब सबको आड़े हाथ ले रहा है दूबेजी पूंगी बचाएंगे सब्सक्राइब लगता सटेलाइट से हमारे बुरे वक्त का संदेशा रहा है कैसा सब्सक्राइब आप अपना काम कीजिए हम लोग अपना काम करते हैं कांचा काम हमारे साथ चल मैं तुझे बताता हूं क्या करने जा रहे हैं आई मसाज और पैसे तो फिर मैं पहले जाओं सब्सक्राइब दुवारा नहीं करवाएगा तुझे वा मुलाजा होशी यार एसीपी आ गए है सर माई शूर के महराज आ रहा है क्या बलाओ उसे आगे कितना लेट करते हो क्या बता हूं सर बाहर पुलीस के ड्यूटी घर में अलग ड्यूटी दोनों सेटिल करके आ रहा हूं देखा देखा हमारे सामने सेटलमेंड की बात कर रहा है सेटिल का मतलब कुछ और था सर प्यास के भाव सेटिल करके आ रहा हूं मंडी में कितने बढ़ गया है तामाटर का क्या भाव चल रहा है महाशाय विल यू प्लीज सिट डाउन शॉर सर बताईए आप लोग की कंप्लेंट्स क्या है अब आपको क्या बताएं सर रियल स्टेट के धंदे में जोरों के साथ पार्टनर्श है डिपार्टमेंट के जगी कोई की कमिटी आएगी एंक्वाइरी होगी सबूत गवाह देखे जाएंगे क्या मेरे खिलाफ किसी ने रिटन कंप्लेंट दी है सर कैसे देंगे सर घीता का श्लोक सुना कर लोगों को वैकुन पहुंचाता है कहां से आता है कहां ले जाता है कोई कुछ भी नहीं जानता चलो ठ सर जी अरे थोड़ी से मेरी बुराई कीजे ना इनकी बुराई करोगे क्यों मुस्कुरा रहे हो बुराई चोड़ो मैं तुमारे लिए कुछ मिठाईयां लाया हो खा देंगा खालूंगा खालूंगा अब तो आप दोनों समझी गया होंगे रूल्स रेगुलेशन्स फॉल प्लीज प्लीज दुबारा एसी टाइम वेस्ट करने वाली मीटिंग मत रखें डीजी पी सर का टाइम बहुत कीमती है आप जानते हैं ये कौन है शेर का दूसरा रूफ तरी मुर्ति कावदार धर्म और कर्म का प्रतिरूफ है ये इनके जैसा आज तक कोई पैदा नहीं तो मैं चलू सर मुझे लगता है ये महाशे इस शहर में कुछ हलग ही रादे के साथ हाए हैं जीके गुड मॉरिंग खैसे हो मिनिस्टार अरे क्या करें हो जडा रूख जाओ इस प्लेट में जीके साभशाव ने नाश्ता किया है ना जिया साथ इनका जूटा क्यों खा रहे हो चाहो तो एक प्लेट और मंगा लो राजा नाहीं इनके घर में नाश्टे की कमी है और नाहीं मेरे पॉकेट में पैसों की मैं यहां जूठन खाके यह साबित कर रहा हूं कि आज मैं जो कुछ भी हूँ वो जी के साब के बदालती हो मालीक वो लाइन पर है वो हमारी बात नहीं मान रहा है वही तो मैं भी कह रहा हूं वहां जब मेरा कुछ नी चल पाया तो आपका कैसे चल पाएगा क्यों मैं हमेशा हमें ताइम पर बोलता है मिनिस्टर अंकल है नानू कौन है इस रादेखो इस रास्ते में क्या गुंडगर्दी चल रही है यह उनी फार्म के पेज़ती करता है तुने पुलिस वाले को मारा राजा तुम इसे खुश हो कर शाबाशी का सर्टिफिकेट क्यो दे रहे हो बीजीप के पास कंप्लेंड गई है मेरे कैने पर ममला सौरी पर नहीं पढ़ स सेंट्रल में मैंने अपनी पहचान लगा कि तुझे होम मिनिस्टर बनवाए और तुम मेरा साथ देने के बज़ा है मुझसे माफी मंगवा रहा है दुनिया भर को पचान कर मैंने तुझे मंत्री इस लिए बना है ताकि जरूत पढ़ने पर तुम मेरे काम आसके बहुत सारी डील तुम ही करोगे क्या सारा काम तुम ही निपटाऊंगे क्या मुझे क्या घसटिंग रखा ए तो पुलिस की क्या होकात है यह कौन से बड़ा कैस है भड़क ने की ज़रूत क्या है मैं नहीं हूं क्या तुम अपना दिवा भर घ्रद रख रख दीड़ना रख. मैं रात को दो पुलिस वालों ने मेरे भांजे के रास्ता रोका और उसे बहुत परिशान किया उन दोनों ओफिसर्स को दो हफते के लिए तुरण्च सस्पंड किया जाए तरसल आप सस्पंड करो मैं इस बारे में कुछ भी नहीं सुनना चाहता हूं डी जी पी मेरा सपना है कि मेरा छोटा भाई एक तिन मिनिस्टर बने उसके बीच में कोई भी आएगा मैं परताष्ट नहीं करूँगा बेटर लग नेक्स टाइम मुझे छोटा सा डाउट है आखिर तुम्हें पुलिस वालों से इतनी नफ्रत क्यों है बिल्ली को चुहे से दुश्मनी क्यों है शेर को हिरंड से दुश्मनी क्यों है शिकार करते करते ठक जाता तब भी छोड़ता नहीं नेचर इंस्टिंक्ट ये तो एक प्रकृती का नियम है जिसका जैसा स्वभाव आई हेट पुलिस क्या करें दूबेजी तुरंट किसी पार्टी पर रेड मारकर उसकी कमाएगा थोड़ा सा हिस्सा अपने जब में डाल लिया जाए सर्श्म करो या कमाने के अलावा कुछ नहीं सूचता आज मौसर कितना रूमांटिक है अधिरात को प्रेस वाले यहां कैसे आएंगे अगर मैं कहूं उस एटियम पे डाका पड़ा है तब तो आएंगे ना इस वक्ते एटियम में डाका डालेगा कौन सर्थ हलो सर्थ जब से आपने हमारा बैंड बजाया है हमारे तो सुर्ताल ही बिगड़ गये हैं अब डखैती के इल्जाम लगा के कहां फसा रहे हो सर्थ दूबे इनका इलाज करो या इनका इलाज करने के लिए यह दवा खाने में आये हैं गया सेंट्रल जेल भेज देते हैं ए यहां एटिया में को चोरी हुए के साइर की होते हुए जुने सवाल करना चाल पिचाट यहां सवाल पूचली कहाक सिर्फ मैडम को है आये मैडम यह लोग कब से सुधर गए और गया सर इन्हें एक घंटे पहले एक नोट वन में खर्चा मिल चुका है लगता है आज बड़ आपने कैमरा है एक बताओ क्या बात है दूबे जी माडम गुस्सा तो हो गाई अच्छा गुस्सा क्यों हो रही हूं तुम नहीं जानते जितना चाहे ठ्राय कर लो नहीं पटने वाली हूं मैं यह जा कह रही है अरे थोड़ी प्यार से बात क्या कर ली यह तो सर पे चढ़ कीजिया ना अच्छा रात में डाका नहीं पड़ा क्या सुनाएगा पर जूलरी शॉप लूड़ गया वही हुआ होगा मुझे मोटा भीम पे शक है फ्लैट नंबर फोर हाउस नंबर वन जिरो फोर त्री चुरनगर हैदराबाद इसकी बहन और जीजा इसके साथ रहते हैं इसकी दीदी को अलग ही पुलीस का पैशन है इसलिए बुजनस्मेन ने अपने आप पुलीस व Whilst अलगा बता कर उसे शाधी कर ली आपको लड़की को पटा है तो सबसे पहले आपको इसकी दीदी को पटाना होगा जीजा ने तो जूट बोलकर कर शाधी की लेकिन आप तो पुलिस वाल एंसर आपकी बाद तो बनी जाएगी चोरी किसी और निकी और माल मुझे मिल गया है दूबे जी हमारा अगला स्टेप क्या होना चाहिए प्यारे पाड़ी जी छोटी से भीड़ने से बहतर है कि बड़ी को पटाया जाए तो आपका काम हो सकता है ऐसा ही होगा दूबे जी माही डालिंग माही यह घर पर तो है ना कौन है आप लोग आपकी जो बहन है ना मैं उससे प्यार करता हूं इतनी हिम्मत हमारी चुटकी से प्याज़ है हाई मैं मर जाओ आया यह बैठी ना अरे यह क्या महंगे फर्ष पर सस्ता फर्निचर दूबे जी बदल देता हूं नई शोकेस में पुराना टीवी क्यो है पदल दो पदल दो आपका यह गला इतना सूना क्यों है यह बंगला पुराना हो गया है जुबली हिल्स में नया ल जानू यूनिफॉर्म में खाना पका रहे है प्रोब्लम नहीं होता क्या क्या करूं भाई मेरी घर वाली को यह यूनिफॉर्म बहुत पसंद है तो फिर पहन करी पकाना पड़ता है जानू किचन में मैं अक्यला ही काम कर रहा हूं तुम अंदर आओगी नहीं तुम्हारी निकलो यह आते चुपकर घर में आए महमानों को कोई इस तरह बाहर निकालता है क्या जाओ उनसे थोड़ी बात ही सर्फ तुम्हारे लिए बहतर है बाहर निकल जाओ वरना एक पुलिस ऑफिसर एक रिपोर्टर को हैरेस कर रहा है मैं ऐसी न्यूस बनाकर अपनी चैनल पर दीदी दीदी इसे रेस्टरॉंट डिनर के लिए लेकर जाओ ले जाओ लेकिन यह आएगी क्या फामिली के साथ क्यों नहीं आएगी कुछ औरता होगी दीदी सामने इतनी चैर्स खाली है फिर भी सबको यहीं पर गुसकर बैठना है क्या सब ही लोग नस्दीक बैठेंगे तब ही मज़ा है दूर दूर बैठेंगे तो मज़ा किर्खिरा हो जाता है है ना दामार जी तुम भी ना दीदी पुलिस अंकल आटोग्राफ वह वाला डायलोग बोली है ना दी अ हर पोलिस के नाम से अच्छे थार थार कांपने लगते है तो सीधी किया खड़ियो कापो माइयू कलाईव मज़ा एव एव टाली मज़ा एव पलिस ना ओ पूरियू कलिसी थाह एव ड़्लिस थाव टांपने लगिखे लगे तो सीदी के खड़ियू एए अरे मही ओमाई ओमाई बेबी तुम इस दिल को मेरे चुराके ओमाई ओमाई बेबी तुम जाओगी कहां सर्माके इतना भाव दोने के बात भी नहीं पल्टी मुझे नहीं लगता वह आपसे पटने वाली है थांक्स दूबे जी उस केस का जो IDGP अगर आफिस में टीवी है तो उसे आउन करो बहुत दिनों से फसा हुआ जीके कमर्शिल कॉम्पलेक्स आखिर कार बनकर तयार हो गया है जिसके कंस्ट्रक्शन को रोकने के लिए बहुत तो नेगोशिश की थी उसकी ओपनिंग आज पुलिस ओफिसर के हाथ हो गई Mr. G.K. is a very good human being काफी परिशानियों के बाद ये कॉम्पलेक्स बना है हमारा सपोर्ट उनके साथ हमेशा है उस ACP ने जो कहा वो तुम्हारे कानों तक जरूर पहुचा होगा वो ACP कोई और नहीं तुम्हारा अंच तुम्हारा अपना ही बेटा है तुम बड़ी उल्जहन में फंसके हो DGP उसने तो तुम्हारी ही कमार तोड़ दी गुड़ा अफटरनून DGP साहर स्वीट्स लीजिये सार ये क्यों? G.K. साहब के मौल उपनीं के खुशी में DGP साहब आपके फादर है ये सब जानने के पाद जूमने लगे हैं सर अच्छा? हाँ लेकिन जड़ा देखो इने मूँ तो लटका हुआ है संभल कर रही है सर आने वाले वक्त में और कई जटके खाने हैं तो मैं चलू सर सर उसका रिकॉर्ड पता करवाया है मैंने कल्यान सिंग उसका बदला हुआ नाम है और वो उत्तर प्रदेश के किसी अनात आश्र में पढ़ लिकर बढ़ा हुआ है उसकी बच्पन की तस्वीर फैक्स कर रहे हैं रौकिट कैसे गया देखें लगता है तारेön तूट रहे है ना उमा बैटा जी आरहे है ना पाई शेंग है बैटा क्यों बाभी अभी तक सर नहीं आया क्या ते वहार के दिन भी वो ड्यूटी कर रहे हैं ज्यूटी तो मैं भी करता हूं मगर परिवार का भी ध्यान रखता हूं ऐसा क्या काम है जो परिवार की खुशी से भी बड़ा हो सुबह जल्दी रिपोर्ट करना बच्चे के लिए कुछ पटाके तो साथ मिलाते अरे सॉरी बेटा अभी जाकर लेया है नहीं मुझे नहीं चाहिए अक्सर मेरे दोस्तों को उनके पिता के साथ देखकर बुरा लगता क्यूंकि मेरे नसीब में सिर्फ उनका एक फोटो था उन्हें कभी मेरी कोई फिकर ही नहीं हुई जिंदगी में जो थोड़ी खुशी मिली है वो मुझे मेरी मा की बदौलत मिली है तो यही बेट में खाने के लिए कुछ लाती हूँ मा क्या हो गया मा क्या हो आमी वालों को भी इंफ़ाब पापा पापा ममी की तबीद बहुत खराब है उन्हें हॉस्पिटल ले जाना होगा पापा चलिए ना पापा सर सिचुएशन बहुत ही सीरियस है हमें अभी पहुशना होगा गुर्णाज जी मेरी वाइफ को पेन स्टार्ट हो गया उसे अर्जेंट हॉस्पिटल ले जाना होगा आप बच्चे के साथ जाएए मैं आधे गंडे में पहुंच रहा हूँ कॉमान भूब यह जिए कंडिशन बहुत क्रिडिकल है ओपरेशन जल्दी नहीं किया तो मा और बच्चे दोनों को खत्रा है आप जल्दी से इसके पिताजी को लियाए उस वक्त मेरा साथ देने के लिए मेरा अपना वहाँ कोई नहीं था मेरी मा की जान बचाने के लिए मेरे पास पैसे भी नहीं थे सॉरी बेटा माँ और बच्चे किसी को नहीं बचाए उस रोज मैं अपनी बीवी की जान बचाने नहीं पहुच पाया मेरे हालात को मेरा बच्चा नहीं समझ सकता था तभी वो मुझसे रूट कर भाग गया एक पुलिस ओफिसर के नाते आप अपनी जगए पर सही है उसका दुख भी अपनी जगए पर सही है अब बड़े होने के नाते आप ही को समझना होगा सर कि वह आ गयार कैमरा रेटी है ना मार टीवी कैमरा पारफेक्ट है तो चलो उसे रेड हेंड पकड़ते हैं हेलो हम आपको कहां कहां ढूंड रहे हो और आप यहां मिले बात क्या है आप भूल गया है हमें याद है इसलिए हिस्सा देने आ है लीजिए ना सेर आप लेनी रहे हैं इसे क्या हो योगा प्रैक्टिस कर रहा है आप इसे छोड़िया यह लीजिए नहीं चाहिए नहीं आपको लेना होगा वरना मैं कट्टिक कर दूगा लीजिए ना दूबे जी सब्सक्राइब और इसका कामरा प्र नमस्ते साथ मैं श्रीवनी का फादर ह हलो सर श्रीवनी का है वो रहे हैं यह सब क्या है इंस्टिट्टिट की ओपनिंग है दूबे जी ओपनिंग के लिए आपको पहले बताना चाहिए था ना हम और सुल में थोड़ा बीजी दे पढ़ने जी एक मिनट यहां लौ यह बच्चे कौन है अनात है बेटा और मेरी ब हम बच्चों के तरह जिन्दगी जी है इसलिए इस कॉम्पेटेटिव वर्ल्ड में वो उन्हें अपने पैरों पर खाड़ा होना सिखा रहे हुआ इस लड़की की सोच हमारी सोच से दो कदम आगे नहीं चलो चलो आई जी सहाब काशी से कई अनात बच्चों को ले आये हैं से इसे बताया अब पूरे डिपार्टमेंट को भी बताते रहें चुपकर अरे आज कल जब देखो डीजीपी सर मुझे ढूंटे फिरते हैं इन्हें अब अपनी ड्यूटी की फिकर नहीं है क्या तुम्हारे पापा तुमसे दो सेकंड बात करना चाहते हैं दो सेकंड बात करने के लिए और अब सेकंड फिर्व करूट गूसद करना पड़ता था एक बार मेरी बात सुनतो लो तुस दिन भौनुथ हे था कि मैं खुट के दम पर पुलीस बनाहूं खुट के दमी यहां आ हैं और खुट के दम पर चीक के पहुँचा हुँँप खुट के दम पर ही आगे बहुत कुछ करूंगा बता दीजेन क्या हुआ मा यह चोटी पर बहुत अच्छा लागी का ना तुझे कैसे पता कि छोटी ही पैदा होगी मैंने मनत जो मांगी है यह क्या जाने अपनी छोटी बहन को मैंने इन ही हाथों से चिता पर चड़ाया था बर्सों बाद एक और छोटी बहन मिली है बर्सों बाद खुशियां मिली है अब दोबारा मेरी जिंदगी में आकर मेरी खुशियां मत चीनिएगा चीर्स क्लाइमेट बसते भाई इस वैदर में अगर एक आइटम मिले और भी मज़ा आए आसपास सौफ्ट्ट्र कमपनी से एंफो सेस एंफो टेक रोड पर मिलेंगी बाहर से ब्यूटिफुल गर्स अधा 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 थोड़ो मुझे अधा थोड़ो प्लीस तो प्लीस मीडिया और प्रेस इसमें इंवाल्व है इसके इसको बहुत समल कर हैंडल करना होगा समय समय पर मुझे अपडेट करते रहे मुझे का इसने बंदर समझ रखा है जब चाहे तब बुला लिता मुझे के और कोई काम नहीं है आजाओ मिनिस्टर गुद्मानिंग जी के सही समय पर आये हो इंटर्वियू स्टार्ट करो आपका भाय पॉलिटिक्स में तरक्की करे गए इस बात का आपको विश्वास है पूरी तरह विश्वास है बुड़ों में विकलांगों में मुख्य तोर पर महिलाओं में इसके प्रती बड़ी इस्जत है आभी कुछ बोलिए ना बिल्कुल सही कहा इनके छोटे भाई लेडिस पर बिल्कुल कॉंसेट्रेट नहीं करते सिर्फ स्टेट की भला ही सोचते हैं एक दिन ये जनाब एंजी लेक के पास लेडिस के साथ रंगे हातों पकड़े गए थे उसकी मदद करते हुए यही तो इनकी खासियत है जरूत मंद की मदद करना तुम लोग जाओ मैं आता हूं अब इनकी और क्या तारीफ करूं मैं मैं तुम्हार पास आनी वाला था रात को एक मर्डर हुआ और मुझे कहा गया है कि यह इन्वाल्व्ड है इस केस को डीजी प फिर से पागलों वाली बात मत करना अपने छोटे भाई को जरा कंट्रोल में रखो ना यार जवान लड़कों को कोई घर में कायद करके रख सकता है क्या बाहर जाकर रेप करना मर्डर करना उनका शौक है भाई कल तुमने क्या-क्या गुल खिलाए थे वो जरा जहांक कर द कौन था तुमारी जेब का खोटा सी का है ना इस तरह के बैड रेप्रेटिशन वाले ही एक अच्छे पालेटिशन बनते हैं तुम्हें भरोसा है मुझे भरोसा है यह चोटे भाई नानू जरा बोलो सभी भाईयों और बहनों सभी भाईयों और बिल्कुल पालेटिशन जै डीजीपी का कुछ करना जरूरी है बहुत खतरनाक आदमी है अजर भाई पावर वाले को कभी टर्ना नहीं चाहिए दस मिनिट बात करूंगी तो तुम मुझे जाने दोगे ना तो बोलो दीदी मान गई जीजा मान गए अगर तुम भी मान जाओ तो हम चट मंगनी पट ब्याहा कर सकते हैं तुम्हारी बाते सुनकर दिल करता है तुम्हारा चेहरा नोच कर कववों को खिला दू पता है जब मैं किसी और से प्यार करती हूं बाबी कौन है वो मैं नहीं बदाऊंगी चुपचा बता दो डूणडा तो भारी पड़ेगा सुनामी स्टार सुभाष पहली मुलकात प्रेस मीट में हुई थी धीरे धीरे बातचीत होती रही फिर उसके बाद मेरे दिल में बस गए ओके बायो डिटा बताईए दूबे जी यह पहले एनार आए था कॉमेडियन दिखता है बोलके फिल्मों में चांस मिल गया चांस देने वाले ने ही बात भी इसके एक्टिंग देके आथ महत्या कर ली यह सुनामी स्टार हमें मिलेंगे कहा इस्टर्ट कैबरा आक्शन सब कुछ है लेकिन रोमेंस क्यों नहीं है रोमेंस पर्सों का शेडल में था सर प्लैन पूरा फ्लाप हो गया सिर्फ आपकी पेट की वजह से मेरे पेट से किसी को तकलीव नहीं होगा मैं पूरी मेडिसीन ले रहा हूं डिरेक्टर हो डिरेक्टर से फॉलो करो आदेत ने अरितिक को दिलवाया मैशन इम्रान को दिलवाया मुझे भी दिलवाओ क्या दिलवादो लिपलाक यह क्या यार कुछ की आई नहीं और इसकी उल्टिया शुरू हो गई ताम मांगने के लिए आगे पिछे करती थी अब उल्टिया कर रही है गुड मॉर्णिंग सर हाँ प् कल रात को मैं ABC फिल्म देख रहा था उस देवता से अच्छा तो मैं नाच लेता हूँ कुछ भी कहा सर आप तो उनके जूते की दूल भी नहीं है वो सर आपको डांस से डर लगता है मेरी एक दोस्त ऐसा सोचती है इसके एक्स्प्रेशन से तुम्हारे एक्स्प्रानेशन मैच नहीं कर रहे है अरे सुरिये सर उसकी फोटो तो देखिये ना कौन है यह पारो मैं इस दड़की से प्यार करता हूँ मुझसे पीछा छुडाने के लिए इसने का हिया आप से प्यार करती है आप सचाई बता दीजिए मुझे इत्मिनान हो जाएगा हां था यह मौका क्यों छोड़ू मेरी गर्फ्रेंट से तुम क्यों प्यार कर रहे हो मिस्टर जानकारी के लिए बता दू तुम पर चाहिड्ड मॉली स्टेशन का दावा ठोक सकते हैं तुफान से लड़ने के लिए हमेशा तयार सुनामी स्टार सुभाष वो पारो मेरी है समझगे क्या पार्थायब एक यू थीरो के साथ आप बहुत बेरेमी से डिल कर रहे हैं सर इसे फुलाओ यू थीरो हो ना ब्रीज साथ नहीं देरी आप हम आपस में क्यू लड़ रहे हैं बड़े भाई उस लड़की को यह बुला लीजे दूद का दूद पानी का पानी हो जाएगा विश्व हैपी बर्ड़े सर वो मनहोस दिन आज है क्या वो तो कला के चला भी गया सर मैं एक दिन पीछे चल रहा हूं बहुत बुरा किया कौन है वो कौन है जो मेरी चुटकी से प्यार करता है यह ग्रीन शेट वाला बुढ़ हो यह बुठे खूसट एक टांग कबर में औ पागल हो जाती हूँ उदर एक्टिंग की इधर वेटिंग कर रहा हूं जिसका इंतजार था वो आचुकी है मैटर बता देंगी तो हम एफायर करेंगा हार डायलोग देने का टाइमिंग होता है और राइमिंग होता है यह मुझे भसाना चाहता है लेकिन यह जानता नहीं क यह दिल तुझे दिलो चाहन से आठा है पूलस से घबराकर तुम हमरा प्यार साद कर दोगे सुभाश लव यू आइन ज़स्वी कर दोगे सुभाश आई लव यू आइंड लब यू दीने में यह मजनु है और यह लेला पिच में क्या करेंगा यह चला तुम्हारे यह बर है समझें कि नहीं नमस्ते साथ अरे रुको मेरी बात तो सुनो उन्होंने सचाई बता दी अब तुम भी सच कह दो सच बताऊ आई हेट आई हेट आई हेट आटिटूड मैं एक इमानदार जोर्नलिस्ट और करप्ट पुलिस ऑफिसर्स के साथ बात नहीं करती इसलिए तुम जानते हो हाली में इस शहर में एक सौफ़वेर इंजीनर का मडर हुआ है जहां मडर हुआ वहां एक गाड़ी का नंबर प्लेट मिला है वो नंबर प्लेट तुम्हारे भाई और इस घर के नाम रिजिस्टर्ड है सो तुम दोनों को पुलिस टेशन चलना होगा क्या हो अब रावनी भॉंक क्यों रहो बड़ों के सामने भॉंकना नहीं चाहिए पता नहीं है क्या तुम्हें काफी वफादार लग रहा है चार दिन हड्डी डाल कर पुछकारेंगे तो ये भी अपने आप लाइन पर आजाएगा जी के जी कार चोरी होने की कंप्लेंट दी थी ना चोरों ने तो गाड़ी का बुरा हाल कर दिये और जब मुझे वो गाड़ी मिली नंबर प्लेट मिसिंग थी अरे नंबर प्लेट तो डीजी पे साम ले आए है ऐसा क्या देखाओ तो क्या ये वही है एपी नाइन जेट फोर सेवन थी सेवन अरे ये तो वही है जी के जी ये तो मिल गया मेरा पेमेंट स्टेटमेंट दे कर गाड़ी कबजे मेली जी मुझे पुलिस टेशन ले जाने वाले थे जब भी पुलिस वालों को अपने आस पास देखता है तुम फिर से सरी है आई हीट पुलिस ये तो बस एक्सेंपल है सर आगे आगे देखिये होता है क्या है कैसे हो अंकल बड़े साब बहुत अपसेट लग रहे हैं तुमने गलती कुछ ऐसी की है कुछ भी कहते हैं आप अगर मैं गलती करता तो मुझे ऐसे ही चोड़ते थे गलती वो थी जिससे इनकी बीवी बच्चे इनकी लाप परवाही की वज़ए से मौत के मुँमें गाए जानते हो ये लोग कौन है स्कैम करने वाले पॉलिटीशन्स या क्राइम करने वाले क्रिमिनल्स नहीं देश के लिए अपनी जान कुर्बान करने वाले मोस्ट रेस्पेक्टेबल पुलिस आफिसर्स हैं पांच हजार रुपए में बिखने वाली रिश्वत खोर पुलिस दस हजार रुपए में केस बंद करने वाली बिकव पुलिस गली-गली में मिलेगी लेकिन ये जानने के बाद कि हम मौत के मूँ में जा रहे हैं डिपार्टमेंट पर अपनी जानने ज़ार करने वाले पुलिस सेकड़ों में एक ही होते हैं हम जैसे इनसान हर दिन, हर घंटे, हर पल शान से जी कर शहीद होते हैं हर पुलिस वाले का नाम एक बुलेट पर लिखा होता है जिस से माँ, बाप, भाई, बहन, बीवी, बच्चे और खांदान में किसी भी इंसान की जान जा सकती है लेकिन उन्हें पीछे धकैल कर खुद के सीने पर गोली खाते है करतवे के लिए अपनी जान गमाने वाला होता है, सच्चा पुलिस ऑफिसर अपनी ड्यूटी शुरू करने से पहले मैं हर रोज यहां आकर फोटोज को इसलिए देखता हूँ क्योंकि मुझे इन पुलिस वालों पर गर्व है तुमने क्या कहा था? मेरी लापरवाही की वज़े से मैंने अपनों को खो दिया हां सही वक्त पर में तुम्हारी मा के पास नहीं पहुच वाया क्योंकि उस दिन मुझे बहुत सारी मा और बच्चों को बचाना था तुम्हारे साथ ना इंसाफी हुई लेकिन उधर सैकुनों लोगों को इंसाफ मिला आई विल एक्ट विथ हॉनस्टी करसी और रिगार्ड फॉर दे वेलफेर आफ वदर्स और अपनी जान की बाजी लगाकर आमन और शान्ती को कायम रखूंगा इसे शपत लेने वाले हर पुलिस वाले के लिए तुम मुझसे नाराज हो इसलिए जीके का सपोर्ट कर रहे हो ये जो मर्डर केस है जानते हो किसका केस है? उस रड़की को तुम भी अच्छी तरह जानते हो इस बच्ची को चानते हो किसने मारा? कितनी बेदर्दी से मारा? इस चुड़ो मुझे जाने गारी है पहलो कहाना गारी है है तुम तुम देख तो ना शिवानी कुछ बोलो, कुछ बोलो, शिवानी वो हमारे हाथ से निकल गई या होश में आते ही शिरीवनी के पिता ने मुझे सारी बते मताई तब मुझे सच्चाई का पता चला शिरीवनी के साथ जो हाथसा हुआ वो सरे आम सडक पर हुआ आखिर उस बेचारी की गलती क्या थी? किसी मजबूर की इज़त को बचाते हुए वो मासूम बली चढ़ा दी के वो जी के अपने पावर के दम पर अपने छोटे भाई को बचाना चाहता है क्या उस शैतान को माफ कर दियत है? तुम मुझे अपना पिता मानो या ना मानो कोई बात नहीं लेकिन उस मासूम बच्ची को इंसाफ मिलना चाहिए या नहीं ये तुम है डिसाइड करना होगा गूड इवनिंग एबरीबरी ये केस सॉफ्टवेर इंजीनियर के मंडर का नहीं है शिर्वनी नाम की बच्ची का केस है उसकी मौत के पीछे पावफुल लोगों का हाथ है प्रिशर चाहे जितना है मैं किसी को नहीं बख्षूंगा सब को सजा दिलवा कर रहूंगा इस केस को हमारे डिपार्टमेंट ने एक चैलेंज के रूप में लिया है और अगर मेडिया वालों का सपोर्ट रहा तो शिर्वनी के पिता के कंप्लेंट के मुताबिक मैं एक्शन जरूर लूँगा और जल्दी ही ये केस क्लोज करूगा मेरी जाली खत्रे में है शिर्कान, लेस्ट मूँव सार, बचा लीजे, सार सार, ये लोग मुझे मार डालेंगे, बचा लीजे, सार तुझे क्या लगता ये तेरी जान बचाएगा ये असली पोलिस वाला है एक बार इससे नोट दिखाव ना चुप चाप लेके पतली गली पकड़ेगा ये ले उठाव निकलियां से ये अमारा कुछ नहीं बिखाड़ेगा, जा उस बुड़े को घसीट के ला पार ये झाल ये युझे आपके लिए नाजुनी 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 एसीपी कल्यान ओ बदले बदले सुर्फ सिंसियर ऑफिसर का कीड़ा जाग क्या है वो कीड़ा तो मेरे अंदर बजपन से ही था पुलीस की सिंसियरिटी से मुझरिम का कितना नुकसान होता है वो तुझे जल्द पता चल जाएगा ब्लडी फूल तेरा फरिश्टा भी मेरा खड़े हो जाएंगे तेरा और तेरे भाई के जिंदगी का आज आखरी खुशी का दिन है इसलिए अगर कोई आखरी ख्वाहिश हो तो उसे आज ही पूरी कर लो तेरे भाई को बचाने के लिए अब चाहे तुम मीडिया के पास जा धरना कर रास्ता रोको कर जो चाहे कर ल कि बोलो दूबे जी वो जीके के गुंडों को छुड़ाने के लिए बेल ओडर लाए हैं सिर्ग कितना इंतिजार करवाएगा अब सर बेल पेपर्स बेल तरीके से मांगनी चाहिए दूबे जी सर रिया कीजे उन्हें आजाओ आजाओ यह क्या हो रहा है सर बेल मिलते ही तुम्हारे आदमियों ने हमारी लेडी कॉंस्टिबल से बत्तमीजी कि तुम्हामें फसा रहा है यह क्या है सर बेल ओडर मिलने के बाद हुने है उन्हें नहीं च्छोड़े आपने ये लेजए पेपर और उन्हें छोड़दीजी ओके लूबे जी यह सर औरो Где मिलने के बाद तुमनेे ऐसा है और हाधारों पर जान लेवा हमला लत तुम हमें हसा रहे हो एक है एक है एए डीट तू अन्दर जाए रहा इसलिए की एड़ जोका हम बार से देंगे अटेक्शन अरे यह बॉम है रहे मालूम है रहे पागल हो गया के तू रहे पागल नहीं रहे यह पिन मैं रखता हूं यह बॉम तू ट्रॉ पोछ? इसेपी यह क्या कर रहा है? बेल मिलने के बाद हमारे पुलिस हश्टेशन पर हमला कर रहा है घलो, होम मिनिस्टर लाइन है semi सेखना रहा ही ठागलरे, बीधद कर दोतलने ही है तब ही रिहा करूँगा इनको उससे एक भी मिनिट्स जाता लिया तो इनकी मैयत पे आ जाना ये तो ऐसे बात करा जैसे मैं होम मिनिस्टर नहीं कहीं के वाच्मैन हूँ जीके दूबे जी जीके ने आज तक पुलीस टेशन में कदम नहीं रखा जीहाँ देखो कैसे अगले पंथरा मिनिट में यहां फागते हुए आता है अगला इसी में के पुलीस टेशन में कदम रख लो राजा नहीं तो फंस जाएंगे नमस्ते हो मिनिस्टर साहब नमस्ते प्यारे प्राशन कार्ड आदार कार्ड पैन कार्ड और सारे सबूत लाया हूँ मेरे बंदों को छोड़ जल्दी कर फर्स टाइम पुलीस टेशन आये हो खातरदारी होनी चाहिए कौफी टी कौफी टी कौन पीता है हम तो यहां आगे यहीं बहुत बड़ी बात है थंड़ा एक कौटर बाद में दिखेंगे है ना जीके यह तेरे बाप के जीन्स की प्राब्लम है मेरे छोटे भाई और उसके फ्रेंड्स ने गुंगी लड़की को माड़ डाला उसे कोट में प्रूफ करने के लिए तुम्हें सबूत पेश करने होगे गवाह पेश करने होगे लंबा चोड़ा प्रोसेस इसी बीच मैं अपने छ पुलिटिशन याने गेंग हर रोज तुम जैसे सैगड़ों पुलिस वाले हमें सलूट मार कर सलाम ही देते पुलिटिशन याने लीडर उनका हर अलफास तुम्हारे लिए एक हुक्म है पुलिटिशन याने मजिशिन माया माया रच्टे हम और सुनो इसे यहां से कहीं मत भ जो इसे यहीं रहने तो हम खेल खेलेंगे इसके साथ है सिपी तुझे एक हफ्ते की महलत देता हूँ अगर तम है तो मेरे छोटे को अंदर करके तिखा वान वीक ट्राइ करके ते वान वीक थोड़ा ज्यादा हो जाएगा तीन दिन ही काफी ठीके आज तक तुने मुझ जैसे बरदाश्ट करने वाले आफिसर का सामना किया होगा अब सामना कर मेरे बेटे का गुड जॉब तैंक यू सर दीदी मेरे होने वाले पती का ओफिस यही है हां अचानक तुझ में ये बदलाव अच्छे अच्छों को बदल लेती है मावब पिर चल इस केस में सिर्फ एकी गवा हमारे पास है सौफ़वेर इंजीनियर वो लड़की इस हाथसे से घबरा कर ये शेहर छोड़ कर चली गई है सर पता लगाने की कोशिश करो का रहती है वो आया टेनी कॉस्क वी हैब टु ट्रेसर ऐसी कोई बात नहीं है लड़्डू तो मैं आज नहीं तो कल लेके आऊंगा में बात है कि प्रमोशन हो जाना चाहिए उसके बात है वो मीटिंग में है बेंजी और एसीपी साहब अरे वो भी मीटिंग में मेरा दिमाग क्यों खा रही है जाए ना बोलो यह उतसे इंतजार नहीं हो रहा है ती पोंदे हाँ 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 वो तो मिल गईगा अंदर फैन चाल हुआ है जाकर फैन बंद कर दीजिए इलेक्रिक बिल बढ़ रहा है चलिए मैड़ हो चलिए चलिए आप बहुत तरक्की करेंगे आपकी दया से आईए नमस्ते सार कौन है मैं अध्य भी तो नहीं है बीजी बीटी तो रह चोटी बहन के सिलसले में एसी पी से कुछ बात करना चाहती हूं इनकी चोटी में को पीशो ली से प्याром गिए हिए भी रिप पुलीन कंप्लें तर्श करने आई यह सर बिलकुल सच कह रहे है कभी जूट नहीं बोलता है से लेगे जाए ने आपको समझ अकल बूधी कुछ है कि नहीं कहीं भी किसी भी वक्त अपनी भैन को लेकर आ जाती है बड़े साप के सामने फच जाते तो क्या होता अंचली बिस्टरब किया इसलिए सौरी तुम्हारे कहने और करने में बहुत फर लगी तरह हलो हलो एसीपी गुदीवनिंग सुना है बाप बेटे दुनों मिलकर बहुत मेहनत कर रहे हो तुम दोनों की स्पीड को ब्रेक लगाने के लिए ब्रेकिंग यूज देता हूं जल्दी से अपना टीवी आउन करो श्रीवानी का केस दो बारा सुर्खियों में जि वर्दात वाली जगह पे हैं में ये सारी चीज़े मिल ली है तु मेरे भाई को लॉक अप में बंद करवाने वाले हैं लेकिन अब तु यू से सलूट मारेगा अरे सीपी फिर से अपना टीवी आउन कर सारे पार्टी कारेकरताओं ने एमपी जीके के छोटे भाई को देट टू शॉक नंबर टू सुनों शिकांत सभी पुली स्टेशन में इंफर्मेशन भेज़ दो उस मेडम का जल्द से जल्द पता लगाना है सीनु अपने साप को देखो तीन दिन में अरस्ट करने का बोल कर आराम से लस्सी पी रहा है सर वो लड़की कौन थी उसका पता चल गया है गुड सुनो काशी तुम हाई सेक्यूर्टी लेकर इमेडेटली उसे यहां पर लेकर आओ गोविंदा गोविंदा आपकी वो मैडम तिरोपती में छेपी थे ना अडिजी पी साहब तुमारे ओफिसर्ज वहां पहुंचे उससे पहले इंडिगो फ्राइट पकड़के हमारे लोगों ने उसे कबजे में ले ली इस केस की आई विटनेस वाली लड़की की आदे घंटे में मेरे छोटे भाई के साथ शादी करवा दूँगा फिर वो कभी गवाही नहीं देगी अरे एसीपी कुछ तो बोलो तमारी आवाज सुनने के लिए बेताब हूं सुन्बे जीके इंडिगो फ्लाइट हम चल इसी बहाने तेरे दस चमचे फ्लाइट में घूमके तो आए बट टोटल वे वो लड़की मर्डर के वक्त मोहकाय वार्दात पर थी ही नहीं इस केस में वो एक प्राइमरी विटनेस थी में विटनेस नहीं वो इनसान जो तेरे भाई का डेथ वारंट साइन करेगा केस का में विटनेस मेरी हिफाज़त में है यह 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 क्या भग रहा है तुछ तेरे आसपास कोई टीवी हो तो उससे ज़रा ओन करके तो देख एए टीवी नियूस चैनल लगा श्रिवनी केस में एक नया मोड बहुत दिनों बाद ही साही पर इस केस में प्रोक्रेस हुआ है पुलिस ने इस केस के एहम गवा को अपनी कस्टडी में ले लिया है वो कौन है देखते हैं वार्दात वाली जगह पहमें यह सारी चीजे मिले है काव्या को जीके के भाए और उसके दोस्तों ने मारा यह मैंने अपनी आखों से देखा है सार अज मैं बोल पा रही हूं उन शेतानों ने उसे जिन्दा जला दिया मालिक आप इस मुझीवत से कैसे बचोगे उसकी गवाई से आपको छोटा भाई फंस गया अब विटनेस को आप इतनी जल्दी कहां से ढूनेंगे और एक बात आपका भाई टीवी पे हीरो जैसा लग रहा है और वो हीरोईन तेरा भाई इस वक्त पार्लिमेंट की ओर नहीं जा रहा है देरा डाइवरजन ओन दे वे तो सेंट्रल जेल तेरी तीन दिनों की महुलत में एक घंटा बाकी है आने वाले साठ मिंटों में इस शहर से तेरा सामराज तबाह कर दूंगा यहां तो लॉक है सार वसीं ओल्ड सिटी का शेर क्या रहे बहुत होश्यारी दिखा रहा आजकल शहर में मेरे दोस्त के बेटे को अरेस्ट करने की हिम्मत है तुझ में अगर है तो दस मिनट में पुरानी बाश्शाब बस्ती में आकर अपने हिम्मत दिखा आ कर दिखा अपनी मर्दानगी इंटेंगी मेरे बाते ये विखा नेखस इसने दिखा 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 इसने की नियाए तो आपको पित दोन्यां की आपको दिखा है अब आपको इखा दो रहोग तो दोस्तेवा मैं आखी तरो हाग gelmişरeneca, करें पारै खार भुझ ए्था हे ठारा मैं आखी jest करें झार्ड हाँ Hasen आई! कम ओन सर्च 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 कोई कोना मत छोड़ना सेपी कोई बीच में तो मत छोड़ना मुझसे बागर मार क्यों रहा है मुझसे बागर कम आई! सर! मिल गया सर शट शट थेव मेरा बेटा यह भी बागर यह मेरा इलाका है तु यहां से जिंदा बज़कर नहीं जा सकता है बरुस शालेको औज बिल्लाहि मिनश्यातानिर्रजीम निर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रह्मानिर्रहीम अलहम्दुलिल्लाहिरबिलालमीन इन्नमिन अक्वरिल असामी अन्वु अयादल मुजबीन लायक फिरलहू वहूम वसीम भाई कुरान पवित्र ग्रंथ है इन आयतों का मतलब समझते हो तुम कि गुन्हेगार को बचाने वाला उससे बड़ा गुन्हेगार होता है गुना का साथ देने वाले को अल्ला माफ नहीं करता शाबाश बेटा जबी जी मैं लिए रहा है वाली सामने वाला पूछ रहा है कि पैसे की बात कर रहा है अरे तु क्यों टेंशन ले रहा है हमारे मिनिस्टर है न सेंटर में भूल गया पुलिस वालों को कैसे मार मार के मार के यहां से बगाया है इससीप को भी देख लेंगे कर दो अज़ा जो कर दो अज़ा कर दो कर वाड जाल वाडब एक वाड़ एक वाड़ रखना वाड़ लाड़ सुष है। तेरी ये चुर्षाथ फर्स्ट टाइम तेरे घर में पुलीस की एंट्री हुई है जी के दमाकेदार एंट्री नहीं हुई तो लाइफ टाइम मुझे याद कैसे रहे हैं एंबी के घर में घुसकर तोड़ फोल कर रहा है तू पताएं कितना बड़ा क्राइम है अच्छा वर् दूबे जी अफसोस के साथ बताना पड़ रहा है आफिसर कल्यान जब जीके के भाई को अरेस्ट करने के लिए आए तो जीके के आदमी उन्हें उन्हें पर जान लेवा हमला किया उन्हें जल्दी ऊपर नहीं जाना था इसलिए उन्हें काउंटर फाइरिंग की अच्छा यहां गलत आदमी से पंगा लेने आये थे हम लोग नॉन बेलेबल वार्ट यहां सिटी के टॉप मोस्ट डॉक्टर्स हैं बताईए डॉक्टर्स यह बच्चा अपने आरोपों को बरदास्ट नहीं कर पाया इसलिए इसका ब्लड प्रेशर बढ़ गया जिससे इसके ब्रेन में इंटर्नल सेरिब्रल हेम्रेज हो गया अब इसकी बॉड़ी जिन्दा लाश हो चुकी है ट्रीट्मेंट के लिए इन्हें अमेरिका ले जाना जरूरी है इसलिए कोट से पर्मीशन भी लेकर आया हूं चाहे तो देख भी सकते हैं इवनिंग 5 o'clock फ्लाइट एमिरेट्स दूबे जी ए पेट्रोट क्यों डार रहा है उस पर गबरा क्यों रहा है जी के आयुरुवेद एक्सपर्ट हूं वेर साइन्स फेल्स आयुरुवेदा वर्क्स बेटर क्या कहते हो डॉक्तर आपने सही कहा मैच बॉक्स होगा विया डॉक्टर्स लाइटर रखते हैं अरे नानु सर आपका आड़े काम कर गया सर लाइटर की आवसे इसके हाथ हील रहे हैं देखते जाओ दूबे जी पूरी बॉड़ी उटके दौड़ने लगेगी पुछाओ पाली लाओ पाली लाओ एस दिन जंगल में ट्रेलर दिखाया था लेकिन आज तो जीका को पूरी फिल्म दिखा रहा है याद कर रहा है काम हो गया क्या अभी आया गाहों से कब आए बताता हूं बाजू के घर में फाइनिस मिनिस्टर रहते हैं मेरे पुराने द बुलाया था तो आया था यहां पर क्या कर रहे हैं तो हाई बाए करने आगया अब आगे क्या इरादा है कोई इरादा नहीं है काया भूना है क्या भूंक रहा था थू कि पॉलिटिशन किंग है किंग कॉंग है पुलीस क्या है अब मैं बताऊं पुलीस मतलब पावर हमारी मोहर तेरे घर पर लगाई है पुलीस मतलब डर जो इसकी आँखों में दिख रहा है पुलीस मतलब गुरूर जो मेरी रगों में बहता है उस मासूम लड़की की जान लेने वाले इस कुट्टे को उसकी कबर तक पहुचा कर ही चैन की सास लूँगा मुकररर किये हुए वक्त पर ही तेरे भाई को पुलीस टेशन ले जाऊँगा चाहे तु पैसों का सहारा ले अपने चम्चों का सहारा ले भगवान के आगे हाद जोड घुटने टेक और भीक मांग वो तेरी मदद करे तब भी इसे सजा होकर रहेगी तुझ में हिम्मत है तो तेरे भाई को सलाखों से बाहर निकाल के दिखा जी के मामूली इंसान के खून में भी चिंगारी होती है और जो ये वर्दी पहनते हैं उनमें ज्वाला मुखी ये क्या सर अचाना कितनी बड़ी पार्टी क्यों रखे आपे पुलिस की पावर क्या होती है जी के को मेरे बेटे ने दिखाया है तो सलेबरेशन तो होना ही चाहिए दिस इस फॉर माई सन जानो ये सच में पुलिस की पार्टी है यूनिफर्म में अगर किसी ने मुझे पैचान लिया तो क्या हुआ सब को लगो का थाने से डारेक्ट आ रहे हो आपने देखा अब छलो सर जी यह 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 क्या करेख आपी जी बहुत महनद से साड़ी पहनी है लाइक या कॉमेट नहीं करोगे क्या दुबे जी माडम के साड़ी बहुत अच्छी है कि इसे क्यों कह रहे हो अच्छी चीज हर को ही पसंद करता है इसलिए मैंने शेयर किया है ओके तो फिर हमारी बात तुमारे दाड़ी से भी शेयर करूँ ए मही एक्सक्यूज मी सार यू टीवी रपोर्टा ओ श्रीवनी केस में मैं इनकी हेल्प कर रही हूं गुड तुमारा सपोर्ट इसे बहुत काम आया वाइफ और हस्बंड बन जाएंगे फिर और भी सपोर्ट करूंगी वाट यह करेए कि प्रेस और पुलीस के संबंध हस्बं इसको देखें पूरी दुनिया थर थर कापती पता वह कौर होता पुलीस एक्स्क्यूज मी यह कौन मेरे पती है कोई सीदेल का प्रोडूसर भी आया है क्या वह उनका साइड बिजनिस है सर यह प्रोफेशनल है जूटा पूलीस वाला है क्या यह सच मुझ के पुलीस है तो तुम बताओ ना डी सीप इस जोन का डी सीप तो मैं हूं अरे भाई मेरा ट्रांसफर कव हुआ पाल्टी में आओ जाओ आपे संबर बट रहें जाके लेलो पता नहीं क्या हो रहा है संबर के पापा शुक्रिया बेटा मुझे पापा के कर बुलाने में तुझे फखर बाले ही नहों लेकिन जब तुझे बेटा बुकारूंगा तो मुझे बहुत फखर होगा आपकी और आपके वर्दी की एहमियत को अब मैं समझ गया हूँ मालिक शेर का निशान चब गया है मैं उतना हिसे निकाल कर सिमेंट भर देता हूँ क्योंकि अगर मैंने महां बॉल पेपर लगाया और लाइट अन किया तो और ज्यादा चमकेगा और आप जलोगे देख पुरी पबलिक हमें सुन रही है शोर सुनाई दे रहा है उन्हें सचा ही ना पता चल जाए ही सबको पताया कब तक चिपाएंगे मैं यह सोच रहा हूँ कि मैं अपने भाई को किस तरह से बचाओंगा और तिल सिमेंट लगा दूँगा पेपर चिपका दूँगा यह ज़रूरी है अब क्या करें यूथ लीडर से लाखों के पीछे तो यूथ साइलेंट क्यों है हमारे जितने भी यूनियन लीडर से उनक किसी को मत फोड़ना दूबे जी महरबानी करके रास्ता खाली कीजिए आपके सामने आपका भविष्य पड़ा जीके की बातों में आकर उसे बरबाद मत कीजिए तुम हमारे भविष्य की चिंता क्यों कर रहे हो साब आधे गंटे के अंदर जीके के भाई को छोड़ो वरना पूरा शेहर तबा हो जाएगा चुछेhos के भाई को नहीं चोड़ा तो में यहीं पर सॉषएड कर लूँगा हम झैक बरताब्स नहीं करेंगे जी पडारे करेंगे Transformers स्टूडेंट्स गलती करें तो गलती टीचर्स की है जब बच्चे गलती करें तो गलती पेरेंस की हमारे बच्चे को चुप रहे अच्छे संसकार दिये हैं उन्हें हमारे बच्चे गलती नहीं कर सकते बहुत बरोसा है बच्चो पर लाइफ देखिए जीके हमारा पिता है त अब आप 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 यह क्या साब अपनी ड्यूटी भूलकर पिकनिक बनाने आया हो क्या लेकता है हमसे डरकर CRPF लेकर आए है जो आए हैं वो CRPF ने MRPF हैं Mothers Rapid Protection Force मा मा माइडियर मदर्स टेक पोजिशन अटाइक अटाइक मा दूबे जी चलिए क्यारम खेलते हैं माओं को अपना काम करने तो हम यह खेलते हैं अटाइक तो हमारा गदी करने के लिए आपक्छाइक अटाइक इक्जाम कभ है पाच्टारीक तो हमारे दूबे अटाइक एक्जाम कभ है? पाथ तारीक है. ओके तेल में, वाट इस दे यूज़ अफ कापासिटर? तेल में, वाट दो दो प्रोसेसर वोग्स? वाट इस इंडक्शन? बढ़ाई को कभी रही है? या बड़ा जंडा उठाने! अगर आपकी मा होती, तो आपकी बीजी तरह कुटाई करती. पुट नहीं सकता है. वाट परेगा स्टाइस? अब की सब क्या चलना है? सर, आप इन माओं को कभर रूपेए? स्वच्छ, हारत की तरह बच्चों का मनमी तो स्वच्छ हो जाए. रहे, सर. सर, सब साफ हो गया. थांक्यू माजी. हलो. लाइव टेली कास्ट कैसा लगा मिस्टर जी के? तेरे पास अभी दो दिन का वक्त है. वो पलिस वाला शिकन्जा कसता जारा है भाई. वो पलिस वाला शिकन्जा का वक्त है. वो पलिस वाला शिकन्जा का वक्त है. मुमी! वो. मालिक फिर जूप के कल्यान का फोटो आया है. आप बोलो तुसे लाइक करूँ क्या? जी के बुरे दिन शुरू हो गया है. यह वैन उसके घर की ओट बढ़ रही है. अब ही मौका है एट नॉट वन की सर्विस से बचलो. निकल लो चुप-चाप. नहीं गये तो. आउडियो प्ले करना सरा. इस शहर का वन-मैन शूँ. लोगों को पुलीस पर विश्वास दिला रही हैं ACP कल्यान. श्रिवानी को इंसाफ दिलाकर ACP कल्यान जनता की नजब में हीरो बन गए है. ACP कल्यान बहुत अच्छा ताम कल्यान है. पुलीस का पावर क्या है वो दिखा दिया. जीके के उसने पसी ने छुड़ा दिये. जीके को इस्तिफा दे देना चाहिए. मालेक, मालेक, आप ज्यादा दिन तक यहान ही रहोगे. इसलिए अच्छा है कि आप अपनी प्रोपटी मेरे नाम कर दो. आप ही सेफ रहोगे. तूरिस्ट वाला लाइन पे है. उस ACP ने वैसे ही मेरा जीना हराम कर रखा है. बची खुची का सर तू पूरी कर रहा है. हलो, तूरिस्ट वाले अंकल, मालिक कहीं नहीं जाना चाहते हैं. वो कह रहे हैं कि वो यहीं पे मरेगे. मैं नहीं मरूंगा, मरेगा तो वो ACP. ठीक है. और उसके साथ मरेगा उसका पूरा खान था. ठीक है. राजा, जी के राजा, हालाद बहुत बिगड़ गया है. केस बहुत आगे निकल गया है. सिच्वेशन हाथ से निकलती जा रही है. उस दिन मेरी बाद सुनता तो ऐसा नहीं होता ना. अब क्या किया जा सकता है, बताओ. अगर यह मैटर सेंटर तिक पहुच गया, तो मेरी कुर्सी भी चली जाएगी. यह बताने के लिए तु यहाँ है, विश्वास घाती कुत्ते. मामू! मारा क्यों? मैं विश्वास घात करने वाला कुत्ता हूँ. अरे, तेरे भाई ने जब पुलिस वाले को मारा और वो दर्वाजे तकाए, तो मैंने तुझे समझाय था ना. कहा था कि उसे सौरी बोल दे, लेकिन तुने मेरी बात बिल्कुल नहीं मानी. अब अपनी बात चुपाने के लिए तुम मुझे विश्वास घाती कह रहा है, तो अब मैं वही करूँगा. तेरे भाई ने एक लड़की काखून किया, उसके बाप को भी मरवाने की कोशिश की. मैंने किसी तरह कानून को समझा कर उस मामले को ठंड ने किया, लेकिन तुने क्या किया, कानून को फुटबॉल बनाकर उससे खेला. तुझे क्या फुटबॉल में गोल्ड मेडल चेही था मेरे भाई? कल का भविश्टी क्या होगा, मेरी जबाली सुन. सामने वाले की विजय, गुरूर की हार, शैतान का नाश्ट. भगवान जालिम को तब तक धील देता है, जहां तक उसकी हद होती है. फिर जब शिकंद्य कसता है, तो फिर उसका भगवान ही मालिक है. भगवान ही मालिक है उसका. तुपीता है तो चड़ती नहीं है ना? तुने मुझे विश्वास गाती का, इसलिए ना समझ मर, अपने घमंड में मर, मैं तो चला. भाई, उस विटनेस गाटरस मिल चुका है है मैं. मेरी बात तो सनो. आज तुम्हारे डाडी से हमारी शादी की बात करके ही रहूंगी. कुछ दिन और रुख जाओ ना. नहीं रुकूंगी. हेलो अंकल. आओ बेटी, बिल्कुल सही समय पर आयो. तुम्हें एक ब्रेकिंग निउस देनी थी. क्या है अंकल? मैंने अपने लि अहां. भाई रगू, क्या मेरा काशी सर के पैस गुमाना जरा? अपनी बेटी की खुशी के लिए एक रिपोर्टर का दिल को चलने वाले कमिश्नकाशी विश्वनात. दुबेजी के मुताबिक ये गांजा का धंदा, ड्रॉक्स माफिया, हुमन ट्राफिकिंग, लांड ग् ये तो यूही मज़ा कर रहे हैं. हां? विटनिस को कल सुबह दस बजे कोट में पेश करेंगे, सर. गुड. खल्यार! माही! बचाओ! तुम माही को फालो करो, मैं इस तरफ जाता है. माही, आई ओके? गल्फ्रेंड मिल गई ये, सोचकर ज्यादा खुश मत हो. ये बता दूं के तुझे कवरेज एरिया से बाहर क्यों भेजा है मैंने. इस केस का तेरा वो प्राइम आई विटनेस और सपोर्ट करने वाला तेरा बाब उन तोनों को मार दूंका. नाई! ए, टाइम वेस्ट मत कार. हमारे भी इस फास्ट लब बहुत स्याता है. आजा, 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 आजा. अरे, लगता तेरा दैड यहाँ आ गया. आके उसकी बाड़ी ले जा. नाई! भूफ! सार! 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 सार, बचाओ, सार! दूबे, पापा का फोन नहीं लग रहा. उनका मुबाइल ट्रेस करो और मुझे बताओ. सार! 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 सार, इधर हूं मैं, सार! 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 सार, बचालो, सार! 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 सार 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 सिंसियर पुलिस वाले या तो सस्पेंड होते हैं या बेमौत मरते हैं अब तू ही बता तेरे बेटे के साथ क्या किया जाए हरे बेवकूफ मेरा बेटा मुझसे दस गुना ज्यादा लाएन ओर्डर फॉलो करता है अभी तुछ जाहे मुझे मार दे लिखिन वो आएगा और तुझे चहन्नम पहुचाएगा फिर ये तेरे बाप का सामराच्य खत्म हो जाएगा कार फिर वहुचाएग कार बानों प्हुचाए बाब बाब॥ब्स सब कहते हैं कि जीके को हमेशा होम मेनिस से सपोर्ट करता है आप लोग तो चारा तरह घुमते हैं आपको तो इस बात की सचाई पूरी तेसे पता ही होगी ना डीजीपी के बारे में मैं एक ही बात कहूंगा चाहे कोही नूर हो या डीजीपी हो दोनों की चमक में कोई फर्क नहीं है जैहिन जीके और उसके फ्रेंड्स को बेल मिल गई है और वो जेल से भी यहां हो गया है सुजान बी सिक्स्टिम्स श्रीवनी के केस में जो गुंडे अंदर थे वो बेल पर रिलीज हो गया है दुबे ट्रेन ओन टाइम है ना इस ट्रैक पर ट्रेन कभी कबार लेट आती है लेकिन उस ट्रैक पर पैसेंजर ट्रेन राइट टाइम पर आती है शिफ्ट कर दो सब्सक्राइब बेलिग समयते अब हो सब्सक्रेण यह गुद्र मुंअ अब अभे ट्रेन नहीं हो मौत आ रही है जर्भाट टीवी ओन करने का टाइम हो गया जीके आज सुभा ही जीके का पार्टनर रविंद्र और उसका बेटा एक ट्रेन अक्सिदेंट में मारी गया वो दोनों ट्रेन की पट्री क्रॉस कर रहे थे तभी एक तेजी से आती हुई ट्रेन ने उड़ा दिया Only three hours to finish all this. Dubeji, रख तैयार है. तोनों को मारने के लिए तैयार है. शोटो करेको चालो तू. चालो तू. अंदर चालो. आपको चश्मदीत गवहां से मिलना है. आईये. एक्सिरेंट को अपने लाइब देखा क्या? आदे घंटे पहले ही देखा है. क्या देखा? एक बुढ़ा और उसके बेटे को गाड़ी रोक कर ब्रैंडी पीते हुए देखा है. अरे, बड़ी मानधारी से कौटर लेके घर पर जाके पीता हूँ और ये तो हाइवे पे फुल बॉटल पी रहे है. इसके बारे मैं और कुछ बोलना चाहते हूँ. अब लेक. डून्ट ड्रिंक और ड्राइव यार. तुवारे दो आदी दुश्या है. इनका बैस तो ड्राइवर है वे, ड्राइव करते वे कैसे मरेंगे तो असी बिनेने मारने के लिए ही सारा नाचकर चाहते. तमन्ना को देखना है तो आजाओ. अरे, हमें भी देखता है. तमन्ना चीबी तमन्ना. अहां. अरे, शुपी देखे ये. आप लोगों को चेश्मतीत गवास ही मिलना है ना? तरह आप तो… मैस तमन्न. तमन्ना का फैन. पबलिक. सलक पे हुए हाथ से को तमन्ना की पबलिसिटी स्ट्ड मानते हो. वाट इस दिस यार? वेर आर यू कोई? वो देखो. बुरे काम का बुरा नतीजा. इस पेनिंग, यार. फ्रम बॉटम आफ माइ हाथ. बेगिंग. तमन्ना का नाम बदनाम मत करो. शीज सो सिंसिटीव, यार. सीरियसली. प्यारे, जो सीरल केलिंग हो रही है, उसकी मिस्ट्री क्या है? पुलीस वालों की इस आक्शन से, पॉलिटीशन में घबराट शुरू हो गए. होगी ही ना, तुम जिने मार रहे हो, बहुत बड़े लोग है. आप तो जानते ही हैं, उनके दिखाने के दात और है, और खाने के दात और है. तुमारी ब्लैक लिस्ट पर मेरा नाम ही लिखा है क्या? वो तो आपके परफॉर्मेंस पर डिपेंड करता है. मैं अपनी जान गवा कर परफॉर्मेंस दूँगा क्या? खुन निकाल दिया. तुम सब लोग तो जनलिस्त हो ना? तो फिर मेरे उस्पाल्टी के वर्कर की तरह मुझे पर क्यों टूट पड़े? मैं खजरा हूं क्या? दोनों मॉडर्स देखकर लगता है कि ये पुलिस की साज़िश है. किसी की मौत कोई नों कोई बहाना लेकर आती है. मतलब आप इस मात को मानते हैं. आपका मतलब ये बात सच है सु. सचाई बताने से डरते हैं क्या? मेरे प्रेस वाले साथियों, मैं जब भी वक्त बेवक्त फ्रस्टेशन में रहता हूं, उस वक्त मैं एक आइटम करता हूं. ये राज जी की सारी जनता जानती है. आप लोगों को नहीं पता? वो क्या सारी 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 जय बाती है. जय हो, मेरे दुश्मनों पर आसू गैस प्रेक है की जाए. आसू.. आसू.. जब दूनी का.. आसू.. ये सिपी.. तेरा अगला टागेट मैं हूँ, यह मैं अच्छी तरह जानता हूँ श्रीवनी केस का हर एक गवा दुनिया छोड़कर परलोग सिधार गया है इसलिए तेरी जगा तेरे एक चेले को तयार कर लेगा याद रहे वो चेला तेरी तरह सिंसियर ना हो कंप्रोमाइस का सवाल ही नहीं एक घंटे में मैं दिल्ली पहुचूँगा वहां से मेरा कया हुआ पावर लेकर आऊंगा और तुझे सिंधा काड़ूँगा लाइट कितने बज़े की है? दस बज़े की है मालिक! ए तुझे क्या लगता है मुझे बातों में उलजाकर मेरा लोकेशन ट्रेस कर लेगा अरे यह एरपोर्ट की जगह हम कहां आ गए रूट गलत है रूट गलत है हम गोलों ने आपको बताया अब भुखतो कॉम्प्रमाइस का सवाल ही नहीं तीरी सिक्योरेटी किसके जिम्मेदारी थी उसे देखा था गया चल कोई नहीं अभी देख ले आई हेट पॉलेट तेरे सिक्योरेटी के लिए मेरे डिपार्टमेंट ने हमें एक बंपर आफ़र दिया था सभी आफिसर्स रेडी हो गया लेकिन कोई इंसिदेंटी लोटरी मेरी लगी मैं भी अपनी सेफटी अपने साथ रखता हूं मेरी एक बहुत ही बुरी आदत है दुश्मन चाहे जितना भी बड़ा क्यों नहों उसका सामना करता है आई तो आई वेस टू फेस जाहे उसके लिए मुझे जो कुछ भी करना पड़े तेरे भाई की मौत तैय हो चुकी है अच्छ भाई भाई रखको वाई इजा अच्छ इजा आण आई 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 सुप आई आप अचा हम थोर इस हमाशों इस सबते हैं आप और रहां था साझ अच अज्च, था रहां आप और अफ वा झाहं अज्च, इस सबता है नचो रहां पर इस दोगे रहां कर दो पीाज़ियों मुःड़्ार विए जिए的是 विए मृड़्ारी कि विए बाद स बनियर अपतीनु风 काट प्रियो । वुम ऑलंए जो शुम आ अफम्स ने डी। को मेड़ रिलो रिलो प्रू det को हाई हाई तुमको सुनामी स्टार शुभाष तुम्हारी टेथ का विटनस हुमें लेकिन मैं बारा का हूँ अच्छा तुम मर जाओ को सर एक बार इससे बलुआए I love police तब मुझे सुकून मेलेका एक बार नहीं बार बार बोलूँगा I love police But I hate criminals Officers ready Fire